हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का b_ed course के number one channel mission one way में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे आकलन एवं मूल्यांकन में अंतर। इससे पिछले वीडियो में हम लोग मापन और मूल्यांकन में अंतर को देखे थे। दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से b_ed course को बहुत ही साधारण और सिंपल तरीका से और अच्छे नोट्स के साथ बताया जाता है। तो आइए दोस्तों, आज हम लोग शुरू करते हैं आकलन और मूल्यांकन में क्या अंतर है। दोस्तों, जो भी दोस्त मेरे इस चैनल पर नए आए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब, शेयर और सभी b_ed के दोस्तों तक करें ताकि अच्छे नोट जो है उन तक पहुंच सके। ठीक है दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आकलन एवं मूल्यांकन में क्या अंतर है। ठीक है, तो आकलन को English में हम लोग क्या बोलते हैं, असेसमेंट करते हैं, और मूल्यांकन को English में क्या बोलते हैं, एवालुएशन करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला अंतर देखते हैं, आकलन रचनात्मक होता है। आकलन क्या होता है, रचनात्मक होता है, यानी फॉर्मेटिव होता है। रचनात्मक को हम लोग संरचनात्मक भी कहते हैं। तो आकलन जो होती है वो क्या होती है, फॉर्मेटिव होती है। ठीक है, मतलब ये हुआ कि आकलन जो होती है वो शिक्षण प्रक्रिया के दौरान लिया जाता है, जिसमें शिक्षक जो है, अ, साप्ताहिक टेस्ट या मंथली टेस्ट जो बच्चे को लेते हैं क्लास में, तो वही मेरा क्या कहलाता है, आकलन कहलाता है। ठीक है, जबकि मूल्यांकन जो होती है, मूल्यांकन क्या होती है, योगात्मक होती है, यानी कि सबमेटिव होता है, जो शिक्षण प्रक्रिया के अंत में लिया जाता है। जो हम लोग वार्षिक टेस्ट जो देते हैं, जो फाइनल टेस्ट जो देते हैं, यानी साल के अंत में जो हम लोग, अ, परीक्षा देते हैं, वही मेरा क्या कहलाता है, अ, योगात्मक कहलाता है, यानी कि वही मेरा मूल्यांकन कहलाता है। तो याद रखेंगे, आकलन जो होता है वो रचनात्मक होता है, मूल्यांकन क्या होता है, योगात्मक होता है। ठीक है, दूसरा अंतर है, आकलन के द्वारा अधिगम की उन्नति को देखा जाता है। आकलन के द्वारा अधिगम के उन्नति को देखा जाता है, मतलब आकलन में जो है ये देखा जाता है कि बच्चे ने कितना सीखा, तो उसके उन्नति को देखा जाता है, क्योंकि ये शिक्षण प्रक्रिया के दौरान लिया जाता है। ठीक है, मूल-, दूसरा इसमें है कि मूल्यांकन में अधिगम के निष्कर्ष को देखा जाता है, यानी प्रोडक्ट को देखा जाता है। मूल्यांकन में ये देखता है कि बच्चे ने कितना सीखा, क्या सीखा, तो उसका निष्कर्ष को देखेगा। ठीक है, जबकि आकलन में जो है उसका उन्नति को देखा जाता है। ठीक है, तीसरा अंतर है, आकलन एक निदानात्मक प्रक्रिया। आकलन एक क्या है, निदानात्मक प्रक्रिया, मतलब डायग्नोस्टिक प्रक्रिया प्रोसेस है। निदानात्मक का मतलब होता है कि बच्चे के हम लोग समस्या को समझकर, है ना, बच्चे की समस्या को समझकर उसका हम लोग क्या करते हैं, उपचार जो करते हैं, वही क्या कहलाता है, निदानात्मक प्रक्रिया कहलाता है। तो आकलन जो होती है वो क्या होती है, निदानात्मक प्रक्रिया होती है। ठीक है, जबकि मूल्यांकन जो होती है एक निर्णयात्मक, यानी कि निर्णयात्मक यानी जजमेंटल प्रोसेस होता है। इसमें जो है निर्णय दिया जाता है, है ना, कि जो निर्णय दिया वही मेरा क्या हो गया, फाइनल हो गया। तो मूल्यांकन में एक निर्णयात्मक प्रक्रिया होती है, जबकि आकलन जो होती है वो नि-, निदानात्मक होती है। आकलन में हम लोग चेंज कर सकते हैं, ठीक है, जबकि मूल्यांकन में हम लोग किसी प्रकार के परिवर्तन नहीं कर सकते हैं अंकों में। ठीक है, चौथा अंतर है, आकलन जो होती है वो निरपेक्ष होती है। आकलन क्या होती है? निरपेक्ष होती है। यह जो है किसी पे डिपेंड नहीं होता, तो आकलन जो होती है वो निरपेक्ष होती है। जबकि मूल्यांकन जो होती है वो क्या होती है? सापेक्ष होती है, ठीक है। पांचवा में आएंगे, आकलन प्रक्रिया आधारित होता है। आकलन जो होती है एक प्रकार का प्रोसेस है, ठीक है, एक प्रक्रिया आधारित होती है, यानी प्रोसेस पर आधारित होती है। मूल्यांकन जो होती है वो क्या होती है? उत्पाद पर आधारित होती है, यानी प्रोडक्ट पर आधारित होती है, ठीक है। छठा नंबर अंतर है कि आकलन में गतिशीलता पाई जाती है, यानी फ्लेक्सिबिलिटी पाई जाती है। आकलन जो होती है वो गतिशीलता होती है, उसमें जो है हम लोग परिवर्तन कर सकते हैं, है ना, बच्चे को सिखा सकते हैं। बच्चे में अगर किसी प्रकार की कमी हो जाती है तो उसको हम लोग फिर से उसका पुनरावृत्ति करके यानी फीडबैक देके जो हम उसको फिर से जो है उसको शिक्षण प्रक्रिया को फिर उसको उन्नति करा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं और समस्या का समाधान करके उसको आगे बढ़ा सकते हैं। तो आकलन जो होती है वो क्या होती है? गतिशीलता यानी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, इसमें परिवर्तन कर सकते हैं। जबकि मूल्यांकन जो होती है, मूल्यांकन में क्या होती है? स्थिरता पाई जाती है, यानी फिक्स होता है। मूल्यांकन जो होती है वो स्थिर होता है, यानी फिक्स होता है, ठीक है। इसमें किसी प्रकार के हम लोग परिवर्तन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं सातवां नंबर अंतर है, आकलन में शिक्षक एवं शिक्षार्थी दोनों की ही भूमिका होती है। आकलन जो होती है उसमें शिक्षक और शिक्षार्थी दोनों रूप से जो है सहयोग करके जो है शिक्षण प्रक्रिया को सफल बनाते हैं, ठीक है। मूल्यांकन में क्या होता है? मूल्यांकन में केवल मूल्यांकनकर्ता की ही भूमिका होती है, इसमें जो है शिक्षार्थी की भूमिका यानी विद्यार्थी की भूमिका नहीं होती है। इसमें सिर्फ मूल्यांकनकर्ता की भूमिका होती है, जो मूल्यांकन करते हैं उसी की भूमिका होती है, ठीक है। चल आठवां नंबर अंतर देखते हैं। आकलन जो होती है वो सतत प्रक्रिया। आकलन एक क्या है? कंटिन्यूअस प्रोसेस है, मतलब ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। आकलन जो है पूरे शिक्षण प्रक्रिया के दौरान ली जाती है। मूल्यांकन क्या है? एक अंत का प्रक्रिया है, यानी लास्ट का प्रोसेस है जो हम लोग साल के अंत में लेते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद नौ नंबर में देखते हैं, आकलन एक सुधारात्मक सुझाव प्रतिपुष्टि देता है। आकलन की प्रक्रिया में जो होती है वो सुझात्मक और प्रतिपुष्टि, इसमें किसी प्रकार का फीडबैक जो है वो क्या होता है, दिया जाता है। इसमें जो है प्रतिपुष्टि क्या कहता है, दिया जाता है। जबकि मूल्यांकन केवल आउटपुट के बारे में बताता है। मूल्यांकन जो है केवल आउटपुट देगा, केवल निष्कर्ष देगा, ठीक है, कि केवल ये जो प्रोडक्ट देता है यानी जजमेंटल देगा, समझ गया। यानी आकलन में जो है हम लोग फीडबैक देते हैं, मूल्यांकन में किसी प्रकार का फीडबैक नहीं देते हैं। जो मेरा आ, जो मेरा जो है डाटा तैयार होता है वही मेरा क्या कहलाता है, मूल्यांकन कहलाता है। उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन भी नहीं कर सकते मूल्यांकन में, ठीक है। और दसवां नंबर जो है अंतर है, आकलन जो होता है वो अंक प्लस अंकों का अर्थ से मिलकर बनता है, जबकि मूल्यांकन जो बनता है अंक प्लस अंकों का अर्थ और मूल्य से मिलकर जो है मूल्यांकन बढ़ता है। उम्मीद करते हैं आप लोग को आकलन और मूल्यांकन जो है समझ में आ गया। आकलन जो होती है वो एक शिक्षण प्रक्रिया के जो हम लोग देते हैं क्लास में, शिक्षण प्रक्रिया के दौरान जो है शिक्षक जो है टेस्ट लेते हैं, साप्ताहिक टेस्ट लेते हैं, मंथली टेस्ट लेते हैं या छः माही टेस्ट जो लेते हैं, वही मेरा आकलन करता है, जिसमें शिक्षक ये देखते हैं कि बच्चे की उन्नति हो रही कि नहीं हो रही, बच्चे सीख रहे हैं कि नहीं सीख रहे हैं। अगर इसमें किसी प्रकार की कमी हो जाती है तो बच्चे को इसमें आकलन में फीडबैक दिया जाता है, ठीक है। जबकि मूल्यांकन में जो है ऐसा नहीं होता। मूल्यांकन एक बार जो तैयार हो जाता है वो शिक्षण प्रक्रिया के अंत में देते हैं, हम लोग वार्षिक परीक्षा जो देते हैं यानी साल के अंत में जो परीक्षा देते हैं वही मेरा मूल्यांकन कहलाता है।
और उसमें मूल्यांकनकर्ता होता है और मूल्यांकनकर्ता जो होते हैं वो मूल्यांकन करने के बाद जो है एक डाटा तैयार होता है और वही डाटा जो है फिर अगले क्लास की ओर आगे बढ़ाता है। और इसमें किसी प्रकार की जो है परिवर्तन नहीं कर सकते, इसमें सिर्फ केवल मूल्यांकनकर्ता ही भाग लेते हैं और ये जो है अंकों और अंकों का अर्थ और मूल्य का जो है उसमें जो है डाटा तैयार करता है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को आकलन और मूल्यांकन का जो ये अंतर है ये समझ में आ गया हो। ठीक है दोस्तों, इसी तरह मेरे चैनल पर बने रहे और फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।